थ्री और हम पढ़ रहे हैं आपकी Geography में Chapter 6, Geography में Chapter 6 NaturalVegetation AndWildLife। Natural Vegetation और वाइल्ड लाइफ के ऊपर है ये चैप्टर। आपकी NCERT में पेज नंबर है 39, Geography की टेक्स्ट बुक में पेज 39। NaturalVegetation मतलब और वाइल्ड लाइफ का मतलब क्या? सो NaturalVegetation का मतलब वो सारे प्लांट्स जो खुद ब खुद उग गए हैं, जिन्हें ह्यूमंस ने नहीं उगाया है, मतलब हमने बीज नहीं बोया, हमने पानी नहीं डाला, हमने कुछ नहीं किया, पर वो खुद ब खुद उग गए हैं बिना किसी ह्यूमन एड के और आराम से वो मतलब बड़े हो रहे हैं। सो वो है NaturalVegetation। और वाइल्ड लाइफ का मतलब होता है वो सारे जानवर जो हमने पाले नहीं हैं, बिन मतलब पाले नहीं हैं। सो जो आपको कोई भी स्पीशीज, चाहे फिश हो, मैमल्स हो, चाहे बर्ड्स हो, पर आपने नहीं पाले हैं, वो कुदरत से खुद ही पल रहे हैं, सो उन्हें वाइल्ड लाइफ कहा जाएगा। सो, ये chapter NaturalVegetation AndWildLife मतलब बहुत ही ज़्यादा कुदरती चैप्टर है, ये कुदरत वाला चैप्टर है। कुदरती प्लांट्स उगना NaturalVegetation, कुदरती एनिमल्स का पलना वाइल्ड लाइफ। सो सलीमा जो है एक्साइटेड है अपने समर कैंप को लेके, जो कि वो अटेंड करने वाली है। वो हिमाचल प्रदेश के मनाली घूमने गई थी अपने अपने जो फ्रेंड्स हैं क्लास के उनके साथ। उसने उसने याद किया, मतलब याद कर रही थी कि वो कितनी ज़्यादा सरप्राइज थी जब उसने देखा कि भाई किस तरह से NaturalVegetation, मतलब किस तरह से प्लांट्स, किस तरह से लैंडफॉर्म, लैंडफॉर्म मतलब कभी नदी कभी पहाड़, ऐसा सब आ रहा था। As the bus climbed higher and higher, जैसे बस ऊंची ऊंची जाए जा रही थी वैसे कुछ नया नया दिखे जा रहा था। The deep jungles of the foothills comprising sal and teak slowly disappeared. फिर जैसे जैसे घने जंगल, जो पहाड़ियों के घने जंगल थे जहाँ पे साल और टीक था, पेड़ थे साल और टीक के, वो धीरे धीरे गायब होते गए। वो फिर लंबे लंबे पेड़ देखने लगी जिनके ऊपर पतले पतले पॉइंटेड लीव्स थे और कोन शेप कैनोपीस थी। कैनोपीस का मतलब कोन शेप्ड पेड़ थे माउंटेन स्लोप्स पे। उसने शील उसे पता लगा उनका नाम है कॉनिफरस ट्रीज।
Uh, कौन से कॉनिफरस ट्रीज हैं? Tall trees with thin pointed leaves and cone shaped canopies on the mountain slopes were coniferous trees. She noticed blooms of bright flowers on tall trees. फिर उससे क्या दिखा? अ, बहुत ही ब्राइट फ्लावर्स दिखे उसे, अ, बड़े बड़े पेड़ों पे एकदम ब्राइट फ्लावर्स दिखे और वो थे रोंडोडेरॉन्स, रोंडोडेंड्रॉन्स ये। फिर मतलब ऐसे एकदम ब्राइट फ्लावर्स दिखे लंबे, अ, ऊंचे पेड़ों पे, उसे रोंडोडेंड्रॉन्स कहते हैं। सो, फिर मनाली से जब वो रोहतांग पास तक ट्रैवल किया उसने, तो उसने देखा कि जो सारी ज़मीन है उस पे छोटी-छोटी घास है और कहीं-कहीं तो बर्फ़ भी गिरी हुई है। सो, ये सलीमा ने ये सारी अपनी ट्रिप, जो उसकी ट्रिप थी वो सारी ट्रिप बताई। सो, जो सलीमा की ऑब्जर्वेशन है, तो अगर आप इस पूरी उसने जो भी ट्रिप के बारे में बताया अगर आप उसको समझो तो आप देखोगे कि, अ, जो ज़मीन है, ज़मीन की हाइट और आपको ज़मीन पे कैसे वेजिटेशन मिलेगा, कैसे प्लांट्स मिलेंगे, इन दोनों के बीच में कुछ कनेक्शन है। मतलब ज़मीन की हाइट और वेजिटेशन, पेड़ पौधों के बीच में कुछ कनेक्शन है। मतलब आपका, जैसे आपके पेड़ अगर पहाड़ी इलाकों पे होंगे तो उनकी हाइट अलग होगी और जंगलों में होंगे उनकी हाइट अलग होगी, डेजर्ट्स में मतलब रेगिस्तान में होंगे उनकी हाइट अलग होगी। मतलब ज़मीन ज़मीन से, अ, जो है पौधे की हाइट निर्भर करती है और उनका तरी मतलब उनका टाइप क्या होगा, कैरेक्टर क्या होगा वेजिटेशन का, वो भी निर्भर करता है। तो हाइट में बदलाव के साथ साथ क्लाइमेट बदलते हैं और वो NaturalVegetation भी बदला, बदल देती है। सो जो वेजिटेशन का ग्रोथ है वो डिपेंड करता है टेम्परेचर और मॉइस्चर पे। मतलब सो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, there is a close relationship between height of land and the character of vegetations. ठीक है, हाइट ऑफ लैंड और वेजिटेशन के कैरेक्टर के बीच में, अ, रिलेशन है। With the change in height, जैसे जैसे हाइट बदलती है द क्लाइमेट चेंजेस, क्लाइमेट बदलता है। And that changes NaturalVegetation. Height के साथ हाइट बदलती है, क्लाइमेट बदलता है और NaturalVegetation भी बदलता है।
The growth of vegetation depends on temperature and moisture. जो Vegetation का ग्रोथ है, मतलब ये जो पेड़ पौधों का ग्रोथ है, किस पे डिपेंड करता है? Depends on temperature and moisture. Temperature और मॉइस्चर पे निर्भर करता है। It also depends on factors like slope and thickness of soil. ये किस पे डिपेंड करता है? ये डिपेंड करता है स्लोप और थिकनेस ऑफ सॉइल पे। मतलब हाइट क्या होगी, सॉइल कैसी होगी उस पे। The type and thickness of natural vegetation varies from place to place because of the variation in these factors. So जो नेचुरल Vegetation का टाइप है और उसकी थिकनेस है वो बदलती है जगह से जगह, मतलब जगह जगह से ये बदलती है because of variation in these factors. So natural vegetation is generally classified into three broad categories. So natural vegetation तीन में डिवाइडेड है। Natural vegetation is divided into three categories. तीन कैटेगरीज में NaturalVegetation डिवाइडेड है। पहला है फॉरेस्ट। NaturalVegetation मतलब जो प्लांट्स खुद से उगते हैं, कुदरती उगते हैं, आप जाके नहीं उगाते हो, तो उसमें पहला टाइप है NaturalVegetation में फॉरेस्ट, जंगल। सो, uh, कहाँ उगते हैं जंगल? जंगल उगते हैं जहाँ टेम्परेचर और रेनफॉल बहुत ज्यादा होता है पेड़ों के पे, पेड़ों के उगने के लिए, ठीक है। Forest which grow where temperature and rainfall are plentiful to support a tree cover. Depending upon these factors, dense and open forest are grown. So इन फैक्टर्स पे डिपेंड करते हुए, टेम्परेचर पे, रेनफॉल पे, इन सब पे डिपेंड करते हुए घने और खुले जंगल उगते हैं, ठीक है, टेम्परेचर और रेनफॉल पे। So depending upon these factors, dense and open forest are grown. दूसरा टाइप ऑफ फॉरेस्ट है ग्रासलैंड्स, ठीक है। सो ग्रासलैंड्स क्या है? Which grow in the region of moderate rain. Grasslands वहां उगते हैं जहां पे हल्की हल्की बारिश पड़ती है। तीसरे होते हैं श्रब्स। श्रब्स क्या होते हैं? Thorny shrubs and scrubs grow in the dry region. जो सूखी रीजन होती है रेगिस्तान टाइप, तो वहां पे कांटेदार श्रब्स और स्क्रब्स उगते हैं। श्रब और स्क्रब क्या होता है? सो श्रब और स्क्रब का मतलब होती है छोटी छोटी झाड़ियाँ, छोटे छोटे पेड़ जो कि एकदम कम बारिश वाले इलाकों में उगते हैं। सो उन्हें कहते हैं श्रब्स और स्क्रब्स। सो ये ड्राई रीजन में उगते हैं, झाड़ियाँ कहा जाता है।
और ग्रासलैंड्स कहाँ उगते हैं? ग्रासलैंड्स उगते हैं मॉडरेट रेन वाले इलाकों में। मॉडरेट मतलब जहाँ बारिश माप की पड़ती है, मीडियम मीडियम बारिश वाले इलाकों में ग्रास उगती है, ग्रासलैंड। श्रब मतलब कांटेदार छोटे छोटे पेड़ पौधे कहाँ उगते हैं? जहाँ पे बिल्कुल बारिश कम पड़ती है, ना के बराबर। और फॉरेस्ट, फॉरेस्ट क्या होता है? वो इलाका जहाँ पे टेम्परेचर और रेनफॉल बहुत भरपूर होता है और आराम से जो है डेंस मतलब एकदम घने और खुले जंगल एकदम उगते हैं, मतलब पेड़ पौधे उगते हैं और अच्छे जंगल बन जाते हैं। सो, तीन तरह में डिवाइड किया गया है NaturalVegetation को। सो, सलीमा जो है वो अपना एक्सपीरियंस बताती है हिमालयन ट्रिप का। वो अपने पापा के साथ में हिमालय गई थी। उसके पापा ने बहुत सारी प्लेसेस घुमाई हैं उसको पूरी दुनिया में। उसके फादर ने सलीमा को वेजिटेशंस के बारे में समझाया कि कैसे अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स में, जो आपने पढ़े होंगे कॉन्टिनेंट्स एशिया, अफ्रीका, ठीक है, सो ये सारे जो आपने कॉन्टिनेंट्स पढ़े हैं, सो उसके पापा ने बताया कि वेजिटेशन कैसे डिफरेंट डिफरेंट है डिफरेंट डिफरेंट कॉन्टिनेंट्स में। He mentioned about coniferous forest in the subpolar region, thorny bushes in the desert, thick tropical hardwood forest in the humid region and many more. उसके फादर ने क्या बताया कि कॉनिफरस फॉरेस्ट हैं सब पोलर रीजन्स में, मतलब जो ठंडी वाले इलाके हैं वहाँ कॉनिफरस फॉरेस्ट उगते हैं। थॉर्नी बुशेस हैं डेजर्ट्स में, कांटेदार पेड़ पौधे हैं रेगिस्तानों में। थिक ट्रॉपिकल हार्डवुड फॉरेस्ट हैं ह्यूमिड रीजन्स में, ठीक है, जो घने जो हैं घने फॉरेस्ट हैं ह्यूमिड रीजन्स में, and many more. Salma realised the Himalayas have almost all varieties of vegetation. Salma ने रियलाइज किया कि हिमालय में, में हर तरह की वेजिटेशन पाई जाती है जो देखी जा सकती है इक्वेटर से पोलर रीजन जाते जाते। मतलब आप हर तरह की वेजिटेशन देख सकते हो, कांटेदार छोटे छोटे ग्रास, कांटेदार पेड़ पौधे या फिर बड़े बड़े पेड़ भी देख सकते हो, ठीक है। तो ये सब आपको इक्वेटर से पोलर रीजन के रास्ते में जाते जाते दिखता है। So the change in the type of NaturalVegetation occurs mainly because of changes of climatic condition. So ये जो NaturalVegetation में चेंजेस है वो इसलिए होता है क्लाइमेटिक कंडीशंस में बदलाव की वजह से। क्या हमें different types of NaturalVegetation of the world के बारे में पता है?
सो, ये जो NaturalVegetation है, ये जो खुद ब खुद जो पेड़ पौधे ये उगते हैं, इनमें जो चेंजेस होते हैं वो इसलिए होते हैं क्लाइमेट की वजह से। अब हम पढ़ेंगे कि किस तरह से अलग-अलग तरह की NaturalVegetation होती है दुनिया में, उनके फीचर्स पढ़ेंगे और उनमें कौन-कौन से वाइल्ड लाइफ जंगली जानवर पाए जाते हैं वो पढ़ेंगे। हम पढ़ेंगे पूरी दुनिया में कितने तरह की NaturalVegetation, कितने अलग-अलग NaturalVegetation, उनमें क्या-क्या क्लाइमेट रहता है और वहाँ पे रहने ज-, रहने वाले जंगली जानवरों के बारे में इंफॉर्मेशन पढ़ेंगे। सो, सबसे पहले हम पढ़ेंगे फॉरेस्ट, ठीक है। सो फॉरेस्ट में हम पढ़ रहे हैं tropical evergreen forest. So forest, इसमें फर्स्ट है ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। तो हम टाइप ऑफ फॉरेस्ट देख रहे हैं। पहले टाइप ऑफ फॉरेस्ट कौन-कौन से हैं, हमने देखा कि लैंड और वेजिटेशन के हिसाब से तीन में डिवाइडेड हैं। सो, पहला है फॉरेस्ट, NaturalVegetation तीन में डिवाइडेड है, फॉरेस्ट, ग्रासलैंड्स और श्रब्स तीन में डिवाइडेड है। फॉरेस्ट देखो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, दूसरा है ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट, तीसरा है टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट, चौथा है टेम्परेट डिसीडियस फॉरेस्ट, पांचवा है मेडिटेरियन वेजिटेशन, छठा है कॉनिफरस फॉरेस्ट। सो ये सारे टाइप ऑफ फॉरेस्ट हैं, ठीक है। सो सबसे पहले हमने फॉरेस्ट पढ़ा। सो सबसे पहले टाइप्स ऑफ फॉरेस्ट में फर्स्ट है हमारा ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। सो ये जो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट हैं इन्हें ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट भी कहा जाता है। ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट को ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट भी कहा जाता है। These forest are also called tropical rain forest. So these thick forest occur in the region near the equator and close to the tropics. तो ये जो घने जंगल हैं वो इक्वेटर के नज़दीक देखे जाते हैं, इक्वेटर के नज़दीक देखे जाते हैं और ट्रॉपिक्स के क्लोज देखे जाते हैं, ठीक है। So these thick forest occur in the regions near the equator. देखो ये है, so equator, near the equator and close to the tropics. तो इक्वेटर, सो इक्वेटर के नज़दीक देखे जाते हैं और ट्रॉपिक्स के क्लोज में ये फॉरेस्ट देखे जाते हैं। सो ट्रॉपिक्स का मतलब क्या होता है? ट्रॉपिक्स मतलब वो रीजन अर्थ की जो, जो पूरे ग्लोब के, मतलब ग्लोब के सेंटर में जो रीजन है, बीचों बीच जो रीजन है उसे ट्रॉपिक्स कहा जाता है।
और इक्वेटर क्या होता है? जो ग्लोब को, जो अर्थ को नॉर्थ और साउथ हेमिस्फीयर में डिवाइड करता है, ठीक है। सो ये थिक फॉरेस्ट कहाँ पाए जाते हैं? इक्वेटर के नज़दीक और ट्रॉपिक्स के करीब। सो ये जो रीजन्स हैं वो बहुत ज़्यादा हॉट होते हैं। ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट के जो रीजन्स हैं वो हॉट होते हैं। These regions are hot and receive heavy rainfall throughout the year. ये रीजन्स हॉट होते हैं और ये पूरा साल जो है इनमें बरसात होती है। As there is no particular dry season, the trees do not shed their leaves all together. This is reason they are called evergreen. कभी ऐसे होता ही नहीं है कोई, कोई ऐसे ड्राई सीजन आए, कभी इस एरिया में सूखा हो, बारिश तो पड़ती ही रहती है। सो, इतनी हैवी रेनफॉल होती है तो ये जो ट्रीज हैं कभी भी इनके पेड़ पत्ते टूटते ही नहीं हैं, क्योंकि कभी कोई ऐसी सीजन आती ही नहीं है। तो इसीलिए इन्हें एवरग्रीन कहा जाता है, सदाबहार, ठीक है। So as there is no particular dry reason, the trees do not shed their leaves altogether. So this is the reason they are called evergreen. कौन? Tropical evergreen forest. Tropical का मतलब होता है ग्लोब का सेंटर पार्ट, एवरग्रीन मतलब सदाबहार फॉरेस्ट, ठीक है। सो ये सदाबहार फॉरेस्ट को बारिश पड़ती है पूरा साल, पूरा साल गर्म रहते हैं। The thick canopies of the closely spaced trees do not allow the sunlight to penetrate inside the forest even in the daytime. So जो इनकी ये कैनोपीज होती हैं, मतलब ये ऊंचाई होती है पेड़ों की, जो इनके नज़दीक नज़दीक पेड़ होते हैं, वो सनलाइट को बिल्कुल भी फॉरेस्ट के अंदर घुसने ही नहीं देते हैं। मतलब इतने पेड़, इतने पेड़, इतने पेड़ होते हैं कि सनलाइट भी पेड़ों को नहीं काट सकती। तो ऐसा लगता है कि जैसे एकदम अंदर अंधेरा अंधेरा लगता है जंगल के अंदर, क्योंकि पेड़ ही पेड़ हैं और जो सनलाइट है पूरी पेड़ पे गिर रही है। Hardwood trees like rosewood, ebony, mahogany are common here. So आपको नाम याद रखने पड़ेंगे। Hardwood trees like rosewood, ebony, mahogany. So ये NaturalVegetation के एग्जाम्पल हैं ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट के, rosewood, ebony, mahogany. So hardwood trees कौन से ट्रीज होते हैं? वो ट्रीज जिनके चौड़े चौड़े पत्ते होते हैं, मतलब पॉइंटेड नहीं होते हैं, चौड़े पत्ते होते हैं और उनमें से फ्रूट्स या नट्स उगते हैं। और ये, ये जो ट्रीज हैं विंटर में शांत हो जाते हैं, मतलब विंटर में कुछ उगते नहीं है, ऐसा बोल सकते हो, सो जाते हैं, ठीक है। सो हार्डवुड ट्रीज के एग्जाम्पल्स हैं रोजवुड, इबोनी, महोगैनी, ठीक है। कहाँ पाए जाते हैं? ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में। अच्छा, यहाँ पे एक डू यू नो है, वो भी देख लो।
एक डू you know है कि जो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है, हमने ब्राज़ील में ब्राज़ील में पाए जाने वाले ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट इतने ज़्यादा इनॉर्मस है, मतलब इतनी ज़्यादा संख्या है कि ये आ, हमारे अर्थ के लंग्स माने जाते हैं, मतलब हमारे अर्थ के फेफड़े माने जाते हैं। जैसे हमारे लिए लंग्स हैं प्यूरीफायर, ठीक है, हमारे लिए लंग्स प्यूरीफायर का काम करते हैं, वैसे ही जो ये ब्राज़ील में पाए जाने वाले ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट हैं ये भी लंग्स का काम करते हैं। So the tropical evergreen forest in Brazil is so enormous that it is like the lungs of the earth. ठीक है। सो uh, अभी एनाकोंडा के बारे में, anaconda one of the world's largest snakes is found in tropical rain forest. So anaconda tropical rain forest में पाए जाते हैं, जो दुनिया का uh, सब मतलब बड़े स्नेक्स में से एक माना जाता है, और वो एक क्रोकोडाइल को भी खा सकता है। ठीक है। अच्छा, अब हम देखेंगे पेज नंबर 41 पे tropical deciduous forest. So tropical deciduous forest क्या होते हैं? So tropical deciduous are the monsoon forest. ये मॉनसून फॉरेस्ट होते हैं, found in large part of India, northern Australia and in Central America. So इन्हें मॉनसून फॉरेस्ट भी कहा जाता है, ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट को मॉनसून फॉरेस्ट भी कहा जाता है। जैसे कि इनको एवरग्रीन फॉरेस्ट को ट्रॉपिकल फॉरेस्ट कहा जाता है, उसी तरह से डिसीडियस फॉरेस्ट को ट्रॉपिकल डिसीडियस, ट्रॉपिकल मैंने आपको बताया था ग्लोब के सेंटर में जो जगह है उसे ट्रॉपिकल कहते हैं। So deciduous forest, so deciduous forest को मानसून फॉरेस्ट भी कहते हैं। कहाँ पाए जाते हैं ये? इंडिया में, नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया में, सेंट्रल अमेरिका में। सो, यहाँ क्या होता है, इन सब जगह पे हर सीजन वाइज सब सीजनें बदलती हैं। जैसे यहाँ देखो ट्रॉपिकल एवरग्रीन में ज़्यादातर रेनी सीजन ही रहती है, पर ये जो ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट उन जगहों पे पाए जाते हैं जहाँ पे सीजन्स बदलती रहती हैं, अलग-अलग सीजन एक्सपीरियंस होती हैं। So, uh, trees shed their leaves in the dry season to conserve water. यहाँ क्या होता है डिसीडियस फॉरेस्ट में, जब ड्राई सीजन आती है, ड्राई सीजन का मतलब आप सूखी सीजन को विंटर सीजन भी बोल सकते हो। सो, जब ड्राई सीजन आती है तो ट्रीज क्या करते हैं, अपने पत्ते शेड कर देते हैं, उनके पत्ते गिर जाते हैं ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा पानी कंजर्व कर पाएँ।
The hardwood trees found in this forest are sal, teak, neem, sheesham. So in forest में जो हार्डवुड ट्रीज पाए जाते हैं, हार्डवुड ट्रीज का मतलब मैंने आपको बताया था चौड़े पत्ते वाले लीव्स जिनमें से फ्रूट और नट निकलते हैं। सो हार्डवुड ट्रीज कौन कौन से पाए जाते हैं इन ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट में? In this forest are sal, teak, neem, sheesham. So hardwood trees are extremely useful for making furniture, transport, constructional uh, materials. So जो हार्डवुड ट्रीज हैं वो बहुत ज़रूरी हैं फर्नीचर बनाने के लिए। Hardwood trees are extremely useful making furniture, transport and constructional materials. ठीक है, हार्डवुड ट्रीज किस किस में काम आते हैं? फर्नीचर बनाने में, ट्रांसपोर्ट में और कंस्ट्रक्ट करने में। Tigers, lions, elephants, langurs, monkeys are the common animals of these regions. So जो टाइगर्स हैं, लायंस हैं, एलिफेंट्स हैं, लंगूर्स हैं, मंकीज हैं, ये सारे कॉमन एनिमल्स हैं जो यहाँ पाए जाते हैं ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट में। सो ट्रॉपिकल डिसीडियस फॉरेस्ट क्या है? ये मानसून फॉरेस्ट फॉरेस्ट हैं जो इंडिया, नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया और सेंट्रल अमेरिका में पाए जाते हैं। यहाँ पे जो पेड़ हैं वो उनके पत्ते टूटते हैं और पानी इकट्ठा होता है, और जो ट्रीज हैं यहाँ साल, टीक, नीम, शीशम पाए जाते हैं। और ये जो हार्डवुड ट्रीज हैं बहुत ज़्यादा यूजफुल होते हैं फर्नीचर बनाने में, ट्रांसपोर्ट में और कंस्ट्रक्शन मटेरियल बनाने में। Tigers, lions, elephants, langurs, monkeys are the common animals of these regions. Next देखते हैं ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। तो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट क्या है? ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट ये लोकेटेड है मिड लैटिट्यूडनल कोस्टल रीजन में। इसका मतलब क्या हुआ? सो मिड मिड लैटिट्यूडनल का मतलब होता है, लैटिट्यूडनल का मतलब होता है इक्वेटर के किसी भी साइड या नॉर्थ साइड या साउथ साइड। कोस्टल रीजन का मतलब होता है समुद्र के नजदीक का एरिया। सो, जो टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट है वो कहाँ लोकेटेड है? मिड लैटिट्यूडनल कोस्टल रीजन में। और ये कहाँ पाए जाते हैं? कॉन्टिनेंट्स में पाए जाते हैं, ईस्टर्न मार्जिन में पाए जाते हैं, कॉन्टिनेंट्स के ईस्ट साइड में पाए जाते हैं। कौन से? Temperate evergreen forest. So temperate evergreen forest are located in the mid latitudinal coastal region और eastern, they are commonly found along the eastern margin of the continents.
South east USA, south China, south east Brazil. कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? South east USA, south China और south east Brazil. So they comprise both hard and soft wood trees like oak, pine, eucalyptus. So इन यहाँ पे हार्डवुड ट्रीज भी पाए जाते हैं और सॉफ्टवुड ट्रीज भी पाए जाते हैं। सॉफ्टवुड का मतलब होता है जो आराम से उगाए जा सकते हैं और आराम से काटे जा सकते हैं वो ट्रीज। पाइन ट्रीज उनमें एग्जाम्पल, सॉफ्टवुड ट्रीज में पाइन ट्रीज एग्जाम्पल होता है, ठीक है। सो इन फॉरेस्ट में हार्ड और सॉफ्ट, हार्ड और सॉफ्ट दोनों ट्रीज पाए जाते हैं, softwood, oak, pine, eucalyptus etcetera, ठीक है। अब temperate deciduous forest, so temperate deciduous forest क्या होते हैं, पेज नंबर 42 पे। सो, uh, हमारा next type of fourth type of forest है टेम्परेट डिसीडियस फॉरेस्ट। सो जैसे जैसे आप ऊपर चढ़ते जाओगे, हायर लैटिट्यूड्स पे जाओगे, सो आपको ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेट डिसीडियस फॉरेस्ट दिखेंगे। तो ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं north eastern part of USA, China, New Zealand, Chile, और ये coastal regions of western Europe में भी पाए जाते हैं, ठीक है। सो जैसे जैसे आप ऊपर चढ़ते जाओगे, हायर लैटिट्यूड्स की तरफ जाओगे, तो वैसे वैसे आपको और ज़्यादा डिसीडियस फॉरेस्ट मिलेंगे। और ये कहाँ पाए जाते हैं? यूएसए के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में, चाइना, न्यूजीलैंड, चाइल, और also found in the coastal regions of western Europe. Western Europe की कोस्टल रीजन्स में भी पाए जाते हैं। कोस्टल मैंने आपको बताया था, नदी के बाजू वाले लैंड को कोस्टल कहते हैं। They shed their leaves in the dry season. The common trees are oak, ash, beech. और, और एनिमल्स कौन से, वाइल्ड लाइफ कौन सी पाई जाती है यहाँ? Deer, foxes, wolves are the animals commonly found. Birds like pheasants, monals, वो भी यहाँ पाए जाते हैं, ठीक है। सो टेम्परेट डिसीडियस फॉरेस्ट में आ, क्या क्या होता है? टेम्परेट डिसीडियस फॉरेस्ट पहले तो पाए कहाँ जाते हैं? जितने आप हायर लैटिट्यूड्स पे, जितने आप ऊंचाइयों पे जाओगे लैटिट्यूड्स में, उतने आपको टेम्परेट डिसीडियस फॉरेस्ट मिलेंगे, ठीक है। सो यहाँ आपको deer, fox, wolves, birds, pheasants, monals, ये सारी बर्ड्स। ये फीजेंट की तस्वीर है और ये आपको मोनाल की तस्वीर है। क्लियर नहीं है मोनाल की, फीजेंट की समझ आ रही है थोड़ी सी। अच्छा, अब मेडिटेरियन वेजिटेशन देखेंगे। मेडिटेरियन वेजिटेशन है। सो आपने देखा कि बहुत ज़्यादा ईस्ट और north east margin of the are covered by temperate evergreen and deciduous trees. जो ज़्यादातर ईस्ट और नॉर्थ ईस्ट कॉन्टिनेंट के मार्जिन है, मतलब जो उसके कोने हैं, ईस्ट और नॉर्थ ईस्ट कोने, वहाँ पे temperate evergreen and deciduous trees पाए जाते हैं।
The west and south west margin of the continents are different. So यहाँ के जो वेस्ट और साउथ वेस्ट मार्जिन्स होते हैं यहाँ के कॉन्टिनेंट्स के, वो अलग ही होते हैं। They have Mediterranean vegetation. So उनको कौन सी वेजिटेशन होती है? Mediterranean vegetation. So Mediterranean vegetation मतलब इस तरह की, ठीक है। फिर से देखते हैं, ज़्यादातर ईस्ट और north east margin continent temperate, evergreen और डेसिडियस ट्रीज होते हैं। और वेस्ट, ये मेडिटेरियन वेजिटेशन कहाँ पाई जाती है? मेडिटेरियन वेजिटेशन पाई जाती है वेस्ट और साउथ वेस्ट कोनों में, ठीक है। वेस्ट और साउथ वेस्ट कोनों में, कॉन्टिनेंट्स के वेस्ट और साउथ वेस्ट कोनों में मेडिटेरियन वेजिटेशन पाई जाती है, वेस्ट और साउथ वेस्ट कोनों में। सो, ये कहाँ पाई जाती है? It is mostly found in the areas around the Mediterranean Sea in Europe. कहाँ पाई जाती है? यूरोप की मेडिटेरियन सी में, अफ्रीका में, एशिया में। तो इसीलिए इसे मेडिटेरियन वेजिटेशन कहा गया है। क्यों? क्योंकि ये ज़्यादातर यूरोप की मेडिटेरियन सी में पाई जाती है। This kind of vegetation is also found outside the actual Mediterranean region in California, in USA, Southwest Africa, Southwestern South America and Southwest Australia. These regions are marked for hot dry summers and mild rainy winters. So ये रीजन्स uh, गर्म हवा के लिए और रेनी विंटर्स के लिए बहुत जानी जाती है। मतलब एकदम गर्म हवा वाली गर्मी होती है, एकदम गर्म हवा चलती है और हल्की सी सर्दी पर बारिश भी रहती है। और यहाँ मेडिटेरियन वेजिटेशन में क्या क्या पाए जाते हैं? सिट्रस फ्रूट, खट्टे फ्रूट्स जैसे कि ऑरेंजेस, फिग्स, ऑलिव्स और ग्रेप्स। क्योंकि यहाँ यही पाया जाता है क्योंकि लोगों ने उखाड़ उखाड़ के यही उगाना चालू कर दिया, मतलब लोग अपने हिसाब से यहाँ उगाते हैं। सो, और यहाँ पे बहुत जंगली जानवर नहीं पाए जाते। मतलब मेडिटेरियन वेजिटेशन थोड़ा रहने जैसा इलाका है, यहाँ पे जंगली जानवर नहीं पाए जाते हैं। और यहाँ पे आपको oranges, there isn't much wild life here. कहाँ पे? Mediterranean vegetation. Mediterranean vegetation कौन सा इलाके हैं? कॉन्टिनेंट, कॉन्टिनेंट के वेस्ट और साउथ वेस्ट इलाके हैं, ठीक है। अच्छा, अब है कॉनिफरस फॉरेस्ट। कॉनिफरस फॉरेस्ट क्या होता है? सो, uh, जैसे जैसे आप ऊंचाइयों पे जाते जाओ, in the higher latitudes of northern hemisphere the spectacular coniferous forest are found. These are also called as taiga. Taiga क्या होता है? टाइगा मतलब प्योर, ठीक है। टाइगा वर्ड का मतलब होता है प्योर, ठीक है। सो, जैसे जैसे आप हायर लैटिट्यूड्स पे जाते हो, ठीक है, हायर लैटिट्यूड्स पे जैसे जैसे जाते हो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की, सो कॉनिफरस फॉरेस्ट दिखते हैं जिसे टाइगा भी कहते हैं, ठीक है।
इतनी ऊंचाइयों पे जाते हो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की, the spectral are found. These are called taiga. These forest also seen in higher, these are the trees which Salima found in the Himalayas in abundance. So ये जो शुरू में लड़की थी सलीमा, सो उसको जो हिमालय में पेड़ दिखे थे ये वही पे-, पेड़ हैं। They are tall softwood evergreen trees. Tall हैं, सॉफ्टवुड मतलब आराम से उगते हैं, आराम से काट सकते हैं, और एवरग्रीन हैं, बारह महीने एकदम अच्छे से मतलब ग्रीन ग्रीन रहते हैं। The woods of these trees are very useful for making pulp which is used for manufacturing paper and newsprint. ठीक है, सो जो इन ट्रीज का जो वुड होता है, लकड़ा होता है, बहुत यूजफुल होता है पेपर बनाने के लिए और न्यूज़पेपर्स की भी प्रिंट बनाने के लिए। ठीक है, कॉनिफरस फॉरेस्ट का लकड़ा। फिर match boxes and packing boxes are also made from softwood. ठीक है, तो जो मैच बॉक्स हैं, पैकिंग बॉक्स हैं, ये भी सॉफ्टवुड से ही बनते हैं। Chir, pine, cedar are the important variety of trees in this forest. और कौन कौन से ट्रीज इन फॉरेस्ट में मिलते हैं? Chir, pine, cedar. Silver fox, mink, polar bear are the common animals found here. ठीक है, सो कॉनिफरस फॉरेस्ट में क्या क्या मिलता है? कॉनिफरस फॉरेस्ट में, अ, लंबे पेड़ हैं, सॉफ्टवुड एवरग्रीन ट्रीज हैं, और ये पेपर बनाने में काम आते हैं, मैच बॉक्स बनाने में, पैकिंग बॉक्स बनाने में काम आते हैं। चिर, पाइन, सिडार ये इस ट्रीज के, अ, टाइप्स हैं। और एनिमल्स हैं सिल्वर फॉक्स, मिंक और पोलर बियर कॉनिफरस फॉरेस्ट के। अब हम देखते हैं ग्रासलैंड्स। सो, अ, अभी हम सेकेंड हमने पढ़ा था second type of vegetation grasslands होते हैं। सो ग्रासलैंड्स तो आपको पता है, ग्रास जो ग्रास एरिया, छोटे छोटे ग्रास होते हैं। सो ग्रासलैंड्स में कितने टाइप्स हैं? सो ग्रासलैंड्स दो तरह के होते हैं, पहला है ट्रॉपिकल ग्रासलैंड एंड दूसरा है टेम्परेट ग्रासलैंड। ठीक है, ट्रॉपिकल और टेम्परेट। सो ट्रॉपिकल ग्रासलैंड क्या होता है? So tropical grassland this occur on either side of the equator. ये जो ट्रॉपिकल ग्रासलैंड है इक्वेटर के किसी भी हिस्से में देखे जा सकते हैं, पूरे ट्रॉपिक्स तक जाते हैं, मतलब पूरे कोनों तक जाते हैं। This vegetation grows in the areas of moderate to low amount of rainfall. Tropical grasslands में ग्रास कहाँ उगती है? ट्रॉपिकल से मतलब मॉडरेट से कम, मतलब मॉडरेट मतलब मीडियम रेनफॉल से कम रेनफॉल गिरती है। सो, uh, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स में these occur on either side of the equator.
And extend till the tropics ठीक है? So this vegetation occurs in the areas of moderate to low amount of rainfall और ये ग्रास यहाँ बहुत लंबी उगती है, इतनी लंबी कि तीन से चार मीटर हाइट तो समझो कितनी लंबी ग्रास हुई। ये देखो, ये है। यहाँ मेरे ख्याल से ग्रास दिख रही है फ़ोटो में, नहीं दिख रही हो तो आपकी बुक होगी आपके बाजू में, उसमें अच्छे से देख लो, ठीक है? ऐसी लंबी लंबी घास उगती है। सो, ये जो मॉडरेट से लो अमाउंट मतलब मीडियम रेन से कम रेन होती है और बहुत लंबी होती है, तीन से चार मीटर की हाइट होती है। और एग्जाम्पल क्या है? Savanna savanna grasslands of Africa Africa के सेवन्ना ग्रासलैंड्स हैं। Elephants, zebras, giraffes, deer, leopards are common in tropical grasslands, ठीक है? So elephants, zebras, giraffes, deer, leopards ये सब कॉमन है, ठीक है? सो ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स कहाँ पाए जाते हैं? These occur on either side of the equator, किसी भी साइड पे पाए जाते हैं, ट्रॉपिक्स तक जाते हैं। और मीडियम से कम रेनफॉल होती है, बहुत लंबी होती है, तीन से चार मीटर हाइट होती है और अफ्रीका के सेवन्ना ग्रासलैंड्स में पाए जाते हैं। Example elephant, zebra, giraffe, deer, leopards. So जो टेम्परेट ग्रासलैंड्स होते हैं ये कहाँ पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं मिड लैटिट्यूडनल जोन्स में और कॉन्टिनेंट्स के अंदर के पार्ट में पाए जाते हैं। ग्रास जो होती है यहाँ छोटी होती है और बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस होती है। यहाँ पे जो वाइल्ड लाइफ पाई जाती है वो है wild buffaloes, bisons, antelopes. So temperate grasslands में मिड ये पाए जाते हैं मिड लैटिट्यूडनल जोन्स में, ठीक है, और कॉन्टिनेंट्स के अंदर पाए जाते हैं। और grass grass is short, nutritious और एग्जाम वाइल्ड एनिमल्स हैं वाइल्ड बफेलोस, बाइसन्स, एंटीलोप्स, ठीक है। अच्छा, अब thorny bushes. So thorny bushes क्या होता है? थॉर्नी बुशेस हैं ये पाए जाते हैं ड्राई डेजर्ट में, ठीक है, सूखे रेगिस्तानों में पाए जाते हैं। These are found in dry desert like regions. Tropical deserts are located on the western margin of the continents. जो ये ट्रॉपिकल डेजर्ट्स होते हैं वेस्टर्न मार्जिन में पाए जाते हैं। The vegetation cover is scarce here. So यहाँ एकदम वेजिटेशन बहुत कम है because of scanty rain and scorching heat. मतलब इतनी ज़्यादा बारिश कम होती है और इतनी गर्मी होती है कि यहाँ पे बिल्कुल कम होता है वेजिटेशन। सो uh, यहाँ देखो साइड में तो थॉर्नी बुशेस है जो तीसरा टाइप ऑफ वेजिटेशन है, थॉर्नी बुशेस, कांटेदार झाड़ियाँ। सो ये कहाँ पाई जाती हैं? ड्राई डेजर्ट्स में। और tropical deserts are located on the western margin of the continents, continents के वेस्टर्न कोनों में पाई जाती है। और वेजिटेशन कवर बहुत कम होता है, स्कार्स होता है। और क्यों, मतलब यहाँ वेजिटेशन इतनी कम होती है क्योंकि रेन भी बहुत कम होती है और हीट भी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। सो यहाँ देखो ग्रासलैंड्स के बारे में। ग्रासलैंड्स अलग-अलग नामों से अलग-अलग रीजन्स में फेमस हैं। Tropical grasslands, so tropical grasslands East Africa में उसको सवन्ना कहते हैं। ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स को ईस्ट अफ्रीका में सवन्ना, ब्राज़ील में इसको कंपोस कहते हैं और वेनेजुएला में उसे लानोस कहते हैं, ठीक है। ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स को ईस्ट अफ्रीका में सवन्ना, ब्राज़ील में काम्पोस और वेनेजुएला में लानोस। टेम्परेट ग्रासलैंड्स अर्जेंटीना में पंपास कहते हैं, नॉर्थ अमेरिका में प्रेरीज कहते हैं टेम्परेट ग्रासलैंड्स को, साउथ अफ्रीका में वेल्स कहते हैं और सेंट्रल एशिया में स्टेप कहते हैं, ऑस्ट्रेलिया में डाउन कहते हैं, ठीक है। सो ट्रॉपिकल और टेम्परेट ग्रासलैंड्स, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स मतलब इन ग्रासलैंड्स को जो ट्रॉपिकल क्या, जहाँ पे लंबी लंबी घास होती है, और टेम्परेट ग्रासलैंड्स मतलब छोटी छोटी ग्रास होती है और न्यूट्रिशियस भी होती है। तो इनको अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम से बुलाया जाता है इस ग्रास को, ठीक है। ये आपको ज़रूर लिखना है। हाँ, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स में ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स को किस जगह पे क्या कहा जाता है और टेम्परेट ग्रासलैंड्स को किस जगह पे क्या, ये सब लिखने हैं आपको। सो लास्ट थॉर्नी बुशेस था कि भाई जो uh, जो बिल्कुल सूखे इलाके होते हैं, सो ये थॉर्नी बुशेस प्लांट्स वहाँ पाए जाते हैं। अगर आप ठंडी जगहों पे जाओ, अगर आप पोलर रीजन में जाओ तो आपको एक जगह मिलेगी कि वो बहुत ही ठंडी है। सो, यहाँ पे जो वेजिटेशन है वहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं उगते, वहाँ प्लांट्स बहुत नहीं उगते पोलर रीजन में। So only mosses, lichens and very small shrubs are found है। छोटे छोटे प्लांट्स उगते हैं, छोटे छोटे एकदम से। और ये कब उगते हैं? uh, बहुत जब बहुत छोटी समर की सीज़न, बहुत छोटी समर की सीज़न आती है यहाँ, उसे कहते हैं tundra type of vegetation. Tundra type of vegetation कहाँ क्या है? जो पोलर रीजन्स, पोलार मतलब ठंडी, फुल ठंडी वाले इलाके, फुल ठंडी। सो पोलर, उन्हें टुंड्रा वेजिटेशन कहते हैं। This vegetation is found on the polar areas of Europe, Asia and North America. This vegetation is found in the polar areas of Europe, Asia and North America. ठीक है। सो वेजिटे ये वेजिटेशन कहाँ पाई जाती है? यूरोप, एशिया और नॉर्थ अमेरिका के पोलर एरियाज में, ठंडी वाले इलाकों में। The animals have thick fur, और यहाँ पे जो जानवर पाए जाते हैं उनकी मोटी मोटी चमड़ियाँ होती हैं, मोटी चमड़ियाँ और मोटे मोटे उनको फर होते हैं एकदम, वो नहीं बाल होते हैं बहुत सारे, to protect themselves from cold.
एग्जाम्पल क्या है यहाँ पाए जाने वाले एनिमल्स के? Seal, walrus, musk oxen, Arctic owl, polar bear, snow foxes. ठीक है, ये सब एग्जाम्पल हैं यहाँ के एनिमल्स के। Seal, walruses, musk oxen, Arctic owl, polar bear, snow foxes. ठीक है, सो ये रहे, ये वालरस है दांत वाला, ये पोलार बियर है वाइट वाइट, ये सील है। ठीक है, तो ये देखी हुई होंगी आपकी पिक्चर्स पहले भी। सलीमा के पापा ने उसको कुछ फोटोग्राफ्स दिखाई इन थिक फॉरेस्ट की, ये टुंड्रा वेजिटेशन, इन कुछ फोटो फोटोग्राफ्स में जो सलीमा है उसने देखा कि कुछ लोग पेड़ भी काट रहे हैं और फॉरेस्ट को क्लियर करने हैं। सो, पापा ने बताया कि भाई ये जो जगह है ये लोग क्लियर कर रहे हैं ताकि ये लोग यहाँ रह पाएँ और एग्रीकल्चर कर पाएँ, तो इसलिए वो लोग फॉरेस्ट क्लियर कर रहे हैं। सलीमा सोचने लगी कि अगर हम सारे फॉरेस्ट ऐसे ही क्लियर कर देंगे तो ये जो जंगली जानवर है ये कहाँ रहने जाएंगे, क्या फॉरेस्ट वापस उग पाएंगे? और लोग अगर ऐसे ही पेड़ काटते रहे तो क्या ऑक्सीजन बचेगी हमारे लिए, वाटर वेपर बचेगा, टिम्बर, फ्रूट्स, नट्स ये सब बचेगा? तो क्या आप सलीमा के साथ सहमत हो कि भाई पेड़ कटेंगे तो हमारा क्या होगा? सो, आप बताओ कि पेड़ कैसे बचा सकते हैं। ठीक है, so this was all about this chapter, a very easy chapter. आपको खाली क्या करना है इस चैप्टर में, आपको इस चैप्टर में आपको खाली सारे टाइप्स पता होने चाहिए, फिर टाइप्स के हिसाब से एग्जाम्पल्स याद होने चाहिए और लोकेशन याद होनी चाहिए। ठीक है, so with this I am ending today's lecture. Tick each and every point properly, अच्छे से हर चीज़ टिक करें and after writing WhatsApp me the entire thing. Thank you.